असलालेकूम फ्रेंड वेलकम टू माय चैनल मर्यम कलेक्शन कैसे हैं आप लोग उमीद हैं आप सब खेरे से होंगे हुशबाश होंगे आज की वीडियो में मैं आपको स्लिप्स का डिजाइन बनाना सिखाऊंगी सिमाल पीसिस से यह देखें यह दो पीसिस मेरे पास हैं इनक सबसे पहले मैं शर्ट लेलूंगी और उस पर मैं देखेंगी कि हमें कितनी स्लिप्स चाहिएं यह देखें यह जो पीस है यह हमें जो स्लिप्स बनानी है उससे कम है तो यह दूसरा पीस है वो हम डालकर डिजाइन बना देंगे स्लिप्स को स्लिप्स की लेंद भी कम कंप्लिट हो जाएगी और डिजाइन भी हमारी बन जाएगी अब जो एक्स्ट्रा फेब्रिक है वो मैं कट कर दूंगी ये देखें ये हमारा एक्स्ट्रा फेब्रिक कट हो गया अब जो ये दूसरा फेब्रिक है उसको इस तरह से फॉल्ड कर दूंगी में ये देखें ये हमारी लेंथ कम्पलिट हो रही है स्लीफ्स की जो हमें चाहिए अब मैंने ये स्लीफ्स को कटिंग कर लिया है ये देखें ये उपर वाले हिसे की कटिंग कर लिए और जो नीचे वाला है वह स्लीफ्स से ज्यादा हो यह देखें यह डबल फोल्ड है तो हम सेंटर से से कट कर लेंगे मैंने सेंटर से कट कर लिया है अब हम इसकी रिजाइनिंग बनाएंगे यह दिखेंगे जो दूसरा पीसे बोस्लिफ से ज़्यादा चाहिए हमें डबलिंग में इस तरह से में चुनट लगाऊंगे सब्सक्राइँ है सबसे पहले कि हमें एक इंच या डेवर एंच फॉल्ड कर देना है और करंके प्रेस कर देना है यह देखें यह मैंने फॉल्ड करके प्रेस कर दिया है अब मैं इस पर इस तरह से बीन ब्रेयर्स डालूंगी और प्रेस करती जाओंगे ये इस तरह से सारी आपने थोरे थोरे मुफासले पर प्लेट्स बना कर प्रेस कर देना है अच्छे से प्रेस कर देना है ये देखें इस तरह से आपने थोरे थोरे मुफासले पर इस तरह से फोल्ड करती हुए प्रेस कर देना है अब मैं सारे बार्डर को इस तरह से बना लूँगी ये देखें ये हमारा त्यार हो गया है सारी प्लेट्स में डाल देंगे ये देखें ये अब हमारी स्रीज पर बिलकुर उसके जिसा कंप्लिट हो रहा है फोल्ड करते हुए अब मैं यहां से स्लाई लगा दूँगी ये देखें ये मैंने स्लाई लगा दिये जहां पर हमने एक डेड़ इंच फोल्ड किया था पहले उसी जबागा पर मैंने स्लाई लगा दिये अब इस स्लीप्स को थोड़ा सा फोल्ड करके हाथ से प्रेस करें या इस तरी से प्रेस करके थोड़ा सा फोल्ड करके फिर इस स्लीप्स को इसके साथ जोड देना है मैं आपको जोर के दिखाती हूँ यह दिखें यह मैंने फॉल्ड कर दिया है अब मैं इस सिलीव्स को जो डिजैन बनाई है उसके उपर रखते हुए सिलाई लगा दूँगी उपर सिलाई लगा दूँगी यह देखिए अब मैंने सिलाई लगा दिये जहां से मैंने फोल्ड किया था उस तरफ से मैंने सिलाई लगा दिये अब मैं ये वाली लेस लेकर जहां पर मैंने सिलाई लगा ये उसके उपर रखते हुए लेस पर सिलाई लगा दूँगी ये देखें ये मैंने लेस भी लगा लिये कितने प्यारी लग रही है जो लिचे वाला हिसा है उस पो अगर आप चाहें तो आप लेस भी लगा सकते हैं अगर आप चाहें तो उस पर मेरी तरह ये देखें मैंने इस कप्रे को फोल्ड करते हैं सिलाई लगा लिए अब हमारी इस लेड़ी है अब मैं इसे शर्ट के साथ स्टिच करके आपको दिखाती हूँ ये देखें ये मैंने शर्ट के साथ स्टिच कर दी है अगर आपको ये मेरी शर्ट का डिजाइन सीखना है तो मैं जल्दी इसकी वीडियो भी अपलोड कर दूँगी मेरे चैनल पर आप देख लीजिएगा अगर न्यू है चैनल पर तो प्लीज इसे सबस्क्राइब भी कर दें साथ में दिये गए बेल वाग उनको भी प्रेस कर दें ताके मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक्स पार वाचिंग अल्ला आफिस